अथपंचम अध्यायाह श्रेशुकवाच अत्रानु वर्ण्यते भीक्ष्ण विश्वात्मा भगवान हरिही यस्यप्रसाद जो ब्रम्हा रुद्रहा क्रोधसमुद्भवाः त्वंतु राजन्मरिष्येति पशु बुद्धि मिमाम जही नजातः प्रागभूतो द्या देहबत्वं ननंक्षशे नभविष्यषि भूत्वात्वं उत्रप उत्रादि रूपवान भीजां कुरवद देहादेर व्यतिरिक्तो यतानलहा स्वपने यथा शिरस्चेदं पंचत्वाध्यात्मनहास्वयं यस्मात्पष्यति देहस्या तता आत्माईहयो मरह घटे भिन्य यथा काश आकाश हो स्याध्य यथा पुरा एबंदे मृते जीवो ब्रह्म्ह संपध्यते पुनहा मनहा श्रियति वैदेहान गुनान कर्माणि चात्मनहा तन्मनहा श्रियते माया ततो जीवस्यसंश्रते श्नेहा धिष्ठान वर्त्यग्नि सैयोगो यावदियते ततो दीपस्यदी पत्व मेवंदेह कृतो भवाह रजह सत्व तमो बृत्या जायते थो विनश्यते नातत्रात्मासयं जोतिर यो ब्यक्ता अब्यक्त यो परह आकाश इवचाधारो द्रुवो नंतो पमस्ततः एव मात्मान मात्मस्त मात्मनेवा मृषप्रभो बुद्यानुवान गर्विन्या बासुदेवानुचिंतया चोदितो विप्रवाक्येन नत्वां धक्ष्यति तक्षका मृत्यवो नोपधक्षंदी मृत्युना मृत्युमीष्वरम् अहं ब्रम्ह परम्धाम ब्रम्हां परमंपद्व एवं समीक्षन आत्मान मात्मन्याधाय निष्कले दशंतं तक्षगं पादे लेलिहानं विशानने नाद्रक्ष्यति शरीरं च विश्वं च प्रिथगात्मनाः एतत्य कथितंतात यतात्मा प्रिष्टवान्रिप अरेर विश्वात्मनस्चेष्टां किम्भूया श्रोतु मिच्चसे इतिश्रीमत भागवते महापुराने पारमहं स्याम संहितायां द्वादशस्कंदे ब्रमो पदेशो नाम पंचमो ध्याया